अस्सलामों अलेकुम और रहमतुल्लाही वबरकाता हूँ कैसे हैं आप लोग आज मैं अपने चैनल All In One विद लुबना असिफ में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ गवार फली की एक बहुत ही डिलीशियस और मज़ेदार रेसिपी अमोमन हमारे आएःसा होता है के सबसी पसंदे नहीं की जाती बच्चे या अक्सर बड़े भी सबसी खाना पसंद नहीं करते लेकिन मैं जस तरहे हैं आप आपको बता रही हूं बनाना आप बना के देखिएगा आपको जरूर इंशालला पसंद आएगा ये मैतड और खाने में ये बहुत मज़ेदार बनती हैं तो आईए मेरे साथ शुरू करते हैं इस recipe को यहां पे मैंने 200 ग्राम जो है वो गवार फली लिए इसको मैंने अच्छे रेमुफ करते हैं तो यह दोने तरफ को चिलके एसको रेमुफ कर करऊंगी तो यहां मेरा पानी बॉइल हो रहा है वैस्ट बॉilिंग मॉटममे जैसे यह पानी बॉइलिंग पॉइंट पर आ जाएगा तो फिर मैं इस पानी में जो है वो ये गवार फली एड़ करूँगी और बॉइल करने के बाद आपको दिखाती हूँ कि इसके चिलके किस तरहां रिमॉफ किये जाते हैं इसको लाइट सा हमें बॉइल करना है जादा बॉइल नहीं करना है बस जैसे यह अलकी सी नरम होगी इसको हम निकाल लेंगे देखिए पांच मिनट में मैंने इसको पांच मिनट तक बॉइल किया है अब हमें इसका चिलका किस तरह रिमॉफ करना है तो ये देखिए बिसमिल्लायरमन रहीम ये मैंने इस तरह चिलका एक साइट से रिमूफ किया और यहाँ पे ये दूसरी साइट से मैंने इस तरह रिमूफ किया और इसको अब हम छोटी टुकडों में काट लेंगे आप चाहें तो इसको छुरी से भी काट सकते हैं या हाथ से भी अभी आसानी के साथ जो है वो तुकडों में कट जाएगी इस तरह हमें करके ये सारे इस तरह गवार फली इस तरह प्रिपेर कर लेनी है इसको तयार कर लेना है जी तो इसका मसाला तयार करने के लिए यहां पर हम ले लेंगे आप चौपर में भी पीस सकते हैं लेकिन मैं यहां पर इस वक एक चाय का चमचा, दो चाय की चमचे सुफैद जीरा और साबोत या आप पिसीवी कोटी मिर्चे दे सकते हैं, एक चमचा कोटी मर्चे लिए है मैंने और दो बड़ी हरी मर्चे साबोत में इसमें एट कर रही हूँ, ऐसी को डाल कर इसमें मैं ग्रैंट कर लोगे, और इसके इसके लावा मैं जो चीज ले रही हूँ, जी तो ताबुत लहसन ले रही हूँ या आप इसको टुकडों में काट लें जिस तरह मैंने हरी मर्च को काट लिया है, एक चमचा, एक चमचा इसमें आप लहसन की टुकडे डालेंगे, और ये सारी चीजे में लाकर हम एक साथ तर अजय के लिए और एक ही चमचा फुल भरके आपको इसमें पिसा हुआ खुपरर लेना है, इसके अलावा इसमें कोई मसाला नहीं है डोगा, इसको चॉप कर लें अच्छी तरीके से, मैं इसी में चॉप कर ढूँगे इसको, ये सारी मसालों को हमें अच्छी तरीके से, मैं बढ़ाई रग दिये गराम होने के लिए फ्लेम पर और यहां वन टेबल स्पून ऑफ आइल यूज रहे हूं मैंने वन टेबल स्पून ऑफ आइल या है और जो मसाला मैंने आपके सामने चौपर में किया था आप चौपर में करेंगे तो यह और जादा जो है वो स्मूधली जो वो चौप होगा लेकिन इसमें थोड़ा रफली हुआ है तो बिसमिल्लाहरमाल रहीम यह इसमें हम एट करते हैं बहुत अच्छी मज़ेदार और जबर्दस्ट किसंदी सब्जी तयार होगी बहुत डिफरेंट और यूनिक स्टाइल ही है इंशाला आपको बहुत इस तरीके से बना के देखिएगा इस तरह की लगज़त आएगी सब्जी में कि आप जो है वो उमलियां चाटने पर मजबूर हो जाएंगे बहुत अच्छी लगज़त पालिये रह से लिए जो नहीं भी खाते हैं वो लोग भी इस सब्जी जरूर खाने लग जाएंगे और बच्चे अमोमन हमारे याँ सब्जी या नहीं खाते तो आइम शॉर कि वो भी इंशाला ज़रूर पसंद करेंगे बिल्कुल इसी स्ट्राइल से खुब अच्छे तरीके से आप बनाईएगा मेरे सारे स्ट्राप को आज़ एस अच्छे तरीके से अब इसमें मैं वन टेब मैं अंदाजे से कम अगर आप लोग खाते हैं कम पसंद करते हैं नमक तो आपका मैट कीजिए और अगर आप लोग से खाते हैं नमक तो यह सिह के लिए अच्छा नहीं है अगर कम यूज किया जाए तो जादा भीतर है यहां पर मैंने इस मसाले को अच्छे तरीके से भून लिया अब इस मसाले में मैंने जो गवार फली यहां पर देखिए चिलका उतार के और इस पॉम में इसको छोटे-छोटे टुकडों में काटके रख लिया है तो अब हम जो है वो इसको गवार फली को जो हमने हलकी सी ब आप देखेजिए, थोड़ा सा पानी लेंगे हम, थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें, थोड़ा सा पानी अट करने के बाद, मैं ढखकन ढखके रख दूँगी इसको, अब अकरीबं 10 मिनाट के लिए इसको छोड़ दूँगी, ताकि जो भी इसमें थोड़ी बहुत कसर रह ही है, वो पूरी होता है, जरूर बना के देखिए गए रैसेपी, इंशालला आपको जरूर पसंद आएगी, यहां पर मैंने इसको, कवर करके रख दिया है, ताकिरीबं 10 मिनाट के लिए, 10 मिनाट के बाद मैं आपको इस दिश को डिश आउट करके बताती हूं, दिखाती ह यहां पर देखिए कि यह मेरी दिश रैडी होने वाली है, जो भी थोड़ा बहुत इसमें पानी रह गया है, वो मैं बून कर इसको खुश कर रही हूं, और इतनी अच्छी और जबर्दस खुश्पू इसमें से उठ रही है, और मेरी वुक में इजाफा कर रही है, बहुत आप लोगों को जरूर पसंद आएगे, तो कमेंट करके और लाइक करके मुझे बताइए कि मेरी रैसिपी आपको कैसी लग रही है, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी और इंशालला मैं इसी तरह की और अच्छी और जबर्दस और डिफरेंट और यूनिक रैसिपी आप के लिए लाती रहूंगी, यहाँ पर मैं आपको डिश आउट करके दिखा दूँ, इस्पिल लाइरा मान रही मुझे अच्छी और जबर्दस और लजीज रखते हैं, इसको रोटी के सर्विंग के साथ आप लोग खाईए और एंज्वाई कीजिए, कैसी लगी आप लोग लोगों को मेरी रेसिपी जरूर बताईएगा, दौआ में याद रखिए, इंशाला फिर किसी और वीडियो में मुलाकात होगी, लाहाफेज